हेलो दोस्तों, welcome back to another video. Guys, आज इस वीडियो में जानेंगे कि आप अपने paytm kyc का स्टेटस कैसे पता कर सकते हैं कि आपका मिनी kyc है या फुल kyc है। देखिए, वीडियो में हम लास्ट में ये भी बताएंगे कि फुल kyc कैसे चेक कर सकते हैं। अगर आपने फुल kyc किया है तो फुल kyc का स्टेटस कैसे पता कर सकते हैं कि फुल kyc हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मिनी kyc या फुल kyc दोनों साथ में बताते हैं कि कैसे पता कर सकते हैं आपका।
देखिए गाइस, जब paytm एप्लीकेशन आप रजिस्टर कर लेते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। उसके बाद लेफ्ट साइड ऊपर में आपको अपना प्रोफाइल का सेक्शन दिखेगा, वहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपका नाम जो यहाँ पे शो होगा उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहले तो आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर वगैरह पहले से लिखा रहेगा। अब देखिए यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे अगर आपने रजिस्टर कर रखा है अच्छे से, तो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरा जो है kyc हो चुका है और वॉलेट एक्टिवेट हो चुका है, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया आपको। उसके बाद यहाँ पर क्या होगा कि अब हम आपको दिखाने वाले हैं कि फुल kyc कैसे होगा, कैसे पता कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे तो आपने देख लिया कि मिनी kyc कैसा रहता है, वॉलेट एक्टिवेट हो जाएगा। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे मंथली पेमेंट लिमिट जो है मेरा दस हज़ार रुपया है। अब यहाँ पे हम बताने वाले हैं, देखिए ये मेरा दूसरा फ़ोन है, इसमें जो हम पहले से paytm एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं, इसमें मैंने वीडियो kyc के थ्रू kyc कर लिया था। तो देखिए यहाँ पर kyc का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका फुल kyc कैसे होगा, कैसे पता चलेगा कि फुल kyc हो चुका है। तो देखिए फिर से paytm एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर से फिर अपने प्रोफाइल वाले सेक्शन में चले जाएंगे, जो लेफ्ट साइड ऊपर में मिलेगा आपको, उसी में आपको जाना है। लेफ्ट साइड वाले ऑप्शन में जाएंगे तो देखिए यहाँ पर आपका नाम लिखा हुआ रहेगा, उसके बाद आपका मोबाइल नंबर, उसके बाद देखिएगा गाइज नाम के आगे एक ब्लू टिक लगा हुआ रहेगा, तो यहाँ पर से भी आप समझ सकते हैं कि paytm kyc हो चुका है आपको।
उसके बाद लिखा हुआ रहेगा।
या फिर आप नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे ना तो आपको प्रोफाइल का एक सेक्शन मिल जाएगा, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। प्रोफाइल सेटिंग वाले ऑप्शन पर जब क्लिक करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पर आपको प्रोफाइल का सेक्शन मिल जाएगा। प्रोफाइल वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, अगर आपने फोटो लगा रखा है तो फोटो ऐड होगा। अब यहाँ पर देखिए kyc वेरीफाइड लिखा हुआ, आपका नाम आ जाएगा, ईमेल आईडी आ जाएगा, मोबाइल नंबर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे वॉलेट का कंडीशन एक्टिव दिखाएगा। अब जो यहाँ पे लिमिट जो दिखाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं एक लाख रुपया है, मतलब जैसे ही kyc आपका कंप्लीट हो जाएगा तो लिमिट ऑटोमेटिक जो है इंक्रीज हो जाता है। पहले देखिए मिनी kyc अगर आपका है तो दस हज़ार रुपये लिमिट रहेगा। यहाँ पर अगर वॉलेट वॉलेट अगर एक्टिवेट है उसके साथ साथ आप kyc कर लेते हैं तो आपका लिमिट जो है इंक्रीज हो जाएगा। मंथली लिमिट कितना एक लाख रुपया तक हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। जैसा kyc भी वेरीफाइड यहाँ पे है। उसके बाद kyc डिटेल पे क्लिक करके यहाँ पर आप अपने kyc का डिटेल चेक कर सकते हैं कि आपने आपका एड्रेस क्या है, आपका नाम पता वगैरह सब यहाँ पे मौजूद रहेगा। तो इस तरह से गाइज आप पता कर सकते हैं कि आपका paytm wallet या तो मिनी kyc है या फिर फुल kyc है। तो ये मिनी kyc का एक ही कंडीशन है कि आपका paytm wallet जो है एक्टिव रहेगा मगर उसका लिमिट कम रहेगा, उसमें मनी जो है आप दस हज़ार रुपये से ज़्यादा ऐड नहीं कर सकते हैं। अगर kyc फुल हो जाता है तो आप एक लाख रुपया तक इसमें मनी ऐड कर सकते हैं।